हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे Mantu Study Centre में। आज के इस वीडियो में सीखने वाले हैं reasoning का मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल जो कि सभी आगामी एग्जामों में पूछे जाते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट सवाल है कथन निष्कर्ष से संबंधित। आप लोग वीडियो को रोककर बनाने की कोशिश करिएगा। देखिए सवाल बोल रहा है कि सभी डिब्बे कुत्ते हैं, सभी डिब्बे, सभी डिब्बे कुत्ते हैं, सभी डिब्बे कुत्ते हैं, हो गया। कुछ कुत्ते चूहे हैं, कुछ कुत्ते एकरा में से जो है ना चूहे हैं। फिर क्या बोल रहा है कि कुछ चूहे सेब हैं, कुछ चूहे एकरा में से सेब हैं, हो गया, बन गया डायग्राम। अब क्या बोल रहा है, निष्कर्ष पर आइए। निष्कर्ष बोल रहा है कि कोई डिब्बा कुत्ता नहीं है, कोई डिब्बा कुत्ता नहीं है, ये कुत्ते के घरवा में ना है, बात सही है नहीं भाई, ये तो पहला बात गलत है, क्योंकि देखिए उसी घर में है और बोल रहा है कि नहीं है, ये तो बात गलत है सरासरी। दूसरा देखिए, दूसरा क्या बोल रहा है कि कुछ चूहे कुत्ते नहीं है, कुछ चूहे, चूहे कहने गया, देखिए ये चूहे वाला है, कुछ चूहे कुत्ते नहीं है, कुत्ते नहीं है, ये बात सही है नहीं, ये भी बात गलत है, क्योंकि देखिए भाई यहाँ पर कुछ काट रहा है लाइन को, ये तो बात सही होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर बोल रहे थे कुछ चूहे कुत्ते नहीं है, यहाँ तो हो रहा है लेकिन यहाँ पर बोल रहा है कि नहीं है, इसीलिए बात गलत है। दूसरा, तीसरा देखिए, तीसरा क्या बोल रहा है, इसको थोड़ा मिटा लेते हैं, दिखाई नहीं दे रहा होगा आपको। फिर देखिए यहाँ पर तीसरा बोल रहा है कि कुछ सेब चूहे हैं, कुछ सेब, ये वाला देखिए सेब का लाइन है, कुछ सेब चूहे हैं, ये देखिए चूहे का लाइन है, तो यहाँ पर तो देखिए भाई कट रहा है तन सुन, तो ये तो बात सही है। यहाँ पर बोल रहा है कि कुछ सेब चूहे हैं, हाँ है सही बात है, तो इसीलिए तीसरा सही बात है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, पहला सही हो जाएगा, तीसरा, ठीक है। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। ये रहा दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह प्रश्नवाचक के स्थान पर आएगी। यहाँ पे प्रश्नवाचक के स्थान पे कौन सा संख्या आएगा वो आप लोग वीडियो को रोककर बनाने की कोशिश करिएगा। चलिए मैं बनाता हूँ। देखिए दोस्तों क्या किया गया है, पांच में, पांच में मान लीजिए कि हम दो से गुना किए तो पांच दूना के हो जाएगा दस, और एक जोड़ा गया इसमें प्लस किया गया तो हुआ कितना ग्यारह। ध्यान से समझिएगा, रुकिएगा थोड़ा मिटा कर और अच्छे से समझाते हैं। देखिए पांच में क्या किया, दो से गुना किया और प्लस एक किया, ठीक है, तो हुआ कितना ग्यारह। पांच गुना के दस और एक जोड़ा तो ग्यारह हुआ। ग्यारह में उसी प्रकार किया गया है, ग्यारह में दो से गुना किया यानी हो गया ग्यारह दूना के बाईस और एक जोड़ दिया गया तो हो गया कितना तेईस। उसी प्रकार इसमें भी किया है, तेईस में दो से गुना किया तो तेईस दूना के होता है कितना, तेईस दूना का हो, हो जाएगा छियालीस, और छियालीस में एक जोड़ दिया गया, एक प्लस कर दिया गया तो हो गया कितना, सैतालीस। सेम मतलब वैसे किया गया है, इसको भी वैसे ही किया गया। सैतालीस में दो से गुना किया प्लस एक किया, आया है पंचानवे। पंचानवे में उसी प्रकार करेंगे, गुना दो करेंगे और एक जोड़ देंगे तो पंचानवे दूना कितना हो जाएगा, पाँच दूना के दस के जीरो, नौ दूना अठारह, एक उन्नीस, एक सौ नब्बे और एक जोड़ दिया गया तो कितना हो जाएगा, एक सौ इक्यानवे। ऑप्शन नंबर कौन में दिया है, ऑप्शन नंबर देखिए डी में दिया गया है, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ये रहा दोस्तों अगला सवाल। अगला सवाल आप लोग बनाने की कोशिश करिएगा, बहुत ही आसान है। अगर आप लोग को लेटर जो है, लेटर दिया गया है अल्फाबेट के लेटर, अगर आप लोग को अगर संख्या में याद होगा तो आप लोग ऐसा सवाल सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। आप लोग कोशिश करिएगा अगर आप लोग को संख्या में याद होगा तो। तो देखिए कुछ भी नहीं किया गया है, जिस प्रकार इन दोनों का संबंध, देखिए इन दोनों का संबंध है, उसी प्रकार क्यूट का संबंध बताना है, कट का, ठीक है। तो चलिए देखिए डब्लू कितना बार में आता है, तो तेईस बार में आता है। तो तेईस में क्या किया गया है, अगर दोस्तों हम तीन से गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा, उनहत्तर हो जाएगा। देखिए तीन त्री तीन तरीके नौ और तीन दुना के छः, देखिए उनहत्तर आ गया, और यही यहाँ पर देखिए उनहत्तर दिया गया है। सेम लॉजिक इसमें भी करेंगे, सभी को जोड़ेंगे। देखिए डी आता है चार बार में और एन आता है कितना, चौदह बार में, तो सभी को जोड़िए तो कितना हो जाएगा, अठारह हो जाएगा अगर जोड़ेंगे तो। अठारह में उसी प्रकार तीन से यहाँ गुना किए थे तो एकरों में तीन से गुना कर दीजिए तो अठारह तिया कितना होता है, चौवन होता है। मतलब कुछ नहीं किया है, देखिए तेईस में तीन से गुना किया तो आया उनहत्तर, उसी प्रकार यहाँ अठारह आया जोड़ने पर, दोनों को लेटर को जोड़ने पर संख्या में, तो और तीन से गुना किया तो आया चौवन। उसी प्रकार इसको भी करना है, कुछ नहीं करना है। तो देखिए सी आता है तीन बार में, यू आता है इक्कीस बार में और टी आता है बीस बार में। सभी को जोड़िए तो कितना हो जाएगा, यानी कि देखिए इक्कीस और तीन हो जाएगा चौबीस, और चौबीस और बीस हो जाता है चौवालीस, और चौवालीस में तीन से उसी प्रकार गुना कर देंगे तो कितना होगा, चौवालीस दिया होता है एक सौ बत्तीस, एक सौ बत्तीस, जो कि ऑप्शन नंबर देखिए पहला में दिया है। इसका पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। दोस्तों यह रहा आपका अगला सवाल, वेन आरेख से संबंधित सवाल है, आप लोग वीडियो को रोककर बनाने की कोशिश करिएगा। सवाल देखिए बोल रहा है कि उस वेन आरेख का चयन करें जो निम्नलिखित वर्गों के बीच संबंध को सही निरूपित करता है। मतलब कैसा डायग्राम बनेगा, आप लोग बनाइएगा, कैसा वेन आरेख बनेगा।
चलिए मैं बनाता हूं। एक चीज आप लोग समझने की कोशिश करिए कि सोना और चांदी कभी भी, मतलब कभी सोना चांदी हो सकता है, चाहे कभी चांदी सोना हो सकता है, सोचिए ना अपने से, हो सकता है, नहीं हो सकता है, बिल्कुल नहीं हो सकता है। तो भाई इन लोग क्या हो जाएंगे, अलग अलग हो जाएंगे। ये हो जाएगा सोना और ये हो जाएगा चांदी हो जाएगा। और आभूषण, आभूषण तो भाई दोनों बनते हैं, ठीक है। आभूषण देखिए कुछ आभूषण सोना होते हैं और कुछ आभूषण हम लोग चांदी के भी बनवाते हैं, बनवाते हैं ना। तो डायग्राम देखिए इसका ऐसा ही बनेगा, ऑप्शन नंबर जो कि बी में दिया है। और किसी के दिमाग में चल रहा है कि ए सी डी क्यों नहीं होगा, एक चीज समझिए, डी ऑप्शन को देखिए, कुछ मतलब देखिए कुछ चांदी सोना हो सकता है, नहीं ना हो सकता है, इन लोग तो अलग ही रहेंगे ऐसा ए, बी ऑप्शन जैसा, क्योंकि देखिए कुछ सोना चांदी तो नहीं हो सकते हैं, इसीलिए डी ऑप्शन गलत है। सी ऑप्शन के देखिए, सी ऑप्शन को हम क्या करेंगे कि सभी सोना आभूषण है, सभी सोना आभूषण है और अथी चांदी अलग अलग कर देंगे, नहीं भाई, ये दोनों देखिए आभूषण है, सोना और चांदी दोनों आभूषण है, ठीक है। तो कुछ देखिए आभूषण हम लोग सोना के बनवाते हैं और कुछ चांदी के बनवाते हैं, ठीक है। और बी ऑप्शन देखिए क्यों नहीं होगा, इसमें देखिए क्या किया है, थोड़ा थोड़ा काटा है इसमें। कोई कोई सोच रहे होंगे कि सभी सभी चांदी मतलब आभूषण है और कुछ सोना है, तो बिल्कुल गलत है भाई, इसका बी ही राइट होगा, ठीक है, समझने की कोशिश करिएगा। दोस्तों ये रहा आपका पांचवा सवाल, ब्लड रिलेशन से संबंधित है। वीडियो को रोककर बनाने की कोशिश करिएगा, बहुत ही आसान सवाल है। देखिए सवाल क्या कर रहा है, ए व बी का भाई है, ए जो है ना बी का भाई है, इन लोग क्या है, भाई हैं, ठीक है भाई, भाई हैं, ठीक है। जब दोनों भाई हैं तो कोची का चिन्ह लगेगा, प्लस का चिन्ह लगेगा, चाहे नहीं भी लगाइएगा नीचे लिख दीजिएगा भाई तो चल जाएगा काम। <coughs> फिर आगे बोल रहा है कि सी व सी व डी के बहने हैं, सी जो है ना डी के बहन है, सी जो है डी के बहन है, सी जो है डी का बहन है, बहन है, सी है डी का बहन, डी का बहन कौन है, सी है। नहीं थोड़ा यहाँ पर गलती लिख दिया है, रुकिएगा। सी व डी का बहन है ना, तो देखिए डी का बहन कौन है, डी के बहन सी है, तो ये तो साफ साफ पता चल रहा है कि माइनस होगा क्योंकि बहन है डी के, डी तो नहीं है, पता नहीं है कि लड़का है कि लड़की, अभी नहीं कंफर्म है।
इस ओर ऐसे तिर जाएगा, बहन हो गया। चलिए अब क्या बोल रहा है सवाल आगे, सवाल देखिए यहीं पर सभी लोग गड़बड़ाएंगे। सवाल देखिए बोल रहा है कि ए का बेटा डी का भाई है, ए का बेटा डी का भाई है, ए का बेटा जो है ना डी का भाई है, डी का एक बाबू भाई है, ठीक है, कोई और एक वो भाई होगा पता भी नहीं है। यहाँ पर कुछ ऐसी ले लेते हैं, स्टार का एक चिन्ह ले लेते हैं, ठीक है, तो इसका भाई है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है देखिए सवाल, तो बताओ बी का सी से क्या संबंध है। बी का सी से देखिए जिसमें से अगर लग जाएगा वो पिछला आदमी अगला अगला को क्या कहेगा, मतलब सी बी को क्या कहेगा, ये जो सी है बी को क्या कहेगा, तो सी का पिता कौन है, ए है, और इन दोनों भाई हैं तो यानी हमारे चाचा जी हो जाएंगे, बी होंगे ना, तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। देखिए छठा सवाल बोल रहा है कि एक निश्चित कूट भाषा में C L U T C H को D N double X H N के रूप में लिखा जाता है, और इसको देखिए इसको ऐसे लिखा जाता है, तो इसको किस प्रकार लिखा जाएगा, यही तो बोल रहा है जिस प्रकार इन सभी लेटरों को लिखा गया है उन सभी उसी प्रकार मतलब इस लेटर को किस प्रकार लिखा जाएगा। चलिए मैं बनाता हूँ, आप लोग बनाने की कोशिश करिएगा वीडियो को रोककर, ठीक है। अच्छा इन लोग को रिलेशन देखते हैं किस प्रकार है, कैसे मतलब संबंधित है। तो सब सभी सभी लेटर को क्या करना है, सभी को संख्या में लिख लेना है। तो देखिए सी आता है तीन बार में, एल आता है बारह बार में, यू इक्कीस बार में आता है, कोमा ले लेते हैं, और टी आता है आपका बीस बार में, सी आता है आपका तीन बार में, एच आठ बार में। फिर उसके बाद इन सभी को लिखिए, डी आता है चार बार में, एन चौदह बार में, एक्स चौबीस और एक और एक्स है तो यानी वो भी चौबीस, और एच आठ और एन चौदह। ये अब इन लोग का अंतर देखिए तो कितना कितना का अंतर है, कलर चलिए चेंज कर देता हूँ। देखिए तीन में एक जोड़ा गया तो हुआ चार, इसमें ऊपर में ऊपर मतलब ऊपर संख्या में जोड़ना है, ठीक है, तो ऊपर संख्या में दो जोड़ा गया तो हुआ चौदह, इसमें देखिए तीन जोड़ा गया, इसमें चार जोड़ा गया है, और इसमें ऊपर वाला संख्या में पांच जोड़ा गया, और इसमें ऊपर वाला संख्या में छह जोड़ा गया। देखिए बढ़ते क्रम संख्या मतलब जोड़ा गया है एक दो तीन चार, तो सेम लॉजिक तो वैसा ही कर देना है W A double L E T को, ठीक है, वैलेट को। चलिए मैं इधर बना देता हूँ, जगह तो नहीं है, कोशिश करता हूँ, ठीक है।
देखिएगा डब्लू देखिए तेईस बार में आता है, ए आता है एक बार में, और एल बारह, एल बारह, ई पाँच और टी आता है बीस बार में। चलिए हो गया इतना। अब क्या करना है, ऊपर वाला संख्या में जोड़ देना है एक, ठीक है, अथी अरे एक बोल रहे हैं, मतलब जिस प्रकार मैंने इसको जोड़ा उसी प्रकार उसको भी जोड़ना है। तो देखिए तेईस, तेईस के बाद क्या एक जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा चौबीस, फिर उसके बाद एक है यहाँ पर, यहाँ पर दो जोड़ाएगा तो यानी हो जाएगा कितना तीन, इसमें कितना जोड़ाएगा तीन जोड़ाएगा तो बारह तीन कितना होता है पंद्रह होता है, तो पंद्रह लिखिए। इसमें बारह में कितना जोड़ाएगा चार जोड़ाएगा, बढ़ते क्रम इसमें जोड़े थे तो इसमें भी वैसे ही जोड़ना है, तो बारह चार कितना होता है सोलह होता है। फिर इसमें अगला में पाँच जोड़ाएगा तो कितना हो जाएगा पाँच पाँच हो जाएगा दस। फिर इधर तो जगह नहीं है, इसमें कितना जोड़ाएगा बीस में छः जोड़ा जाएगा तो बीस छः कितना होता है छब्बीस होता है, इधर लिख देता हूँ, ठीक है। तो इन लोग को सभी संख्या को लेटर में लिख लीजिए। तो देखिए अब चौबीस बार में क्या आता है तो एक्स आता है, तीन बार में क्या आता है सी आता है, ओ आता है पंद्रह बार में, पी सोलह बार में, और जे आता है दस बार में, और छब्बीस बार में जेड आता है लेटर, ठीक है। तो ऐसा किस ऑप्शन में दिया गया है, ऑप्शन नंबर देखिए डी में देखिए तो ध्यान से, X C O P J Z है ना, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। बहुत ही आसान सवाल था दोस्तों। ये रहा आपका अगला सातवां सवाल। सातवां सवाल क्या बोल रहा है कि दिए गए विकल्पों में से उस अक्षर समूह का चयन कीजिए जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्नवाचक के स्थान पर आएगा, आ सकता है। यहाँ प्रश्नवाचक के स्थान पर कौन सा लेटर आएगा वो आप लोग बनाइएगा, कमेंट बॉक्स में बताइएगा इसका आंसर। चलिए मैं बनाता हूँ। सभी लेटर को संख्या में लिखना है। तो देखिए एच आता है आपका आठ बार में, पहले तो इसको चेक कर लेते हैं, अच्छा फर्स्ट वाला को चेक कर लेते हैं, सबसे पहला फर्स्ट को चेक करते हैं, ठीक है। पी आता है कितना सोलह बार में, एक्स चौबीस और एफ आता है आपका छः बार में। तो कुछ नहीं किया गया है। आठ में देखिए आठ जोड़ा गया तो हुआ कितना सोलह, और सोलह में फिर से आठ जोड़ा गया तो सोलह आठ कितना होता है चौबीस होता है, और चौबीस में आठ जोड़ा गया तो हुआ होगा हुआ कितना छः। जैसे मान लीजिए कि देखिए चौबीस बार में एक्स आता है तो एक्स के बाद जेड आता है तो यानी वहां पर दो ही रहेगा और दो अथी जेड तक रहेगा तो यानी दो काउंट किया जाएगा संख्या, और जेड के बाद आगे जाइएगा तो क्या आएगा एफ यानी छः। देखिए जो कि छः यहाँ पर लिखा है, एफ आता है लेटर, तो यानी दो और छः को जोड़ देंगे तो टोटल कितना हो जाएगा छः दो आठ, यानी यहाँ पर प्लस आठ ही होगा। अगला क्या आएगा लेटर, यहाँ पर एफ होना चाहिए।
जो कि इसका संख्या लिखा जाएगा छः, ठीक है। तो चौबीस में आठ जोड़ा गया तो मतलब एक्स वाई जेड, फिर उसके बाद A B C D E F, F तक गया यानी छः। समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद छः में फिर उसकी प्रकार आठ जोड़ा गया तो कितना हुआ, आठ छः चौदह, तो यानी अगला क्या आएगा, चौदह आएगा। चौदह बार में क्या आता है, एन आता है चौदह बार में ना, तो यानी लेटर एन होगा, जो कि ऑप्शन किस किस में दिया है, ऑप्शन नंबर देखिए बी में ही दिया है, बाकी में नहीं दिया है। फर्स्ट में देखिए एम दिया है, फिर पी पी दिया है, जो कि ऑप्शन बी में दिया दिया गया है। सतवा का तो आंसर इसका राइट बी ही हो जाएगा डायरेक्ट ही। तो दोस्तों आप लोग मिला लीजिएगा बाकी को, ठीक है, इन सभी को आप लोग मिला लीजिएगा, इन सभी लेटर को आप लोग मिला लीजिएगा। उसी प्रकार आप लोग के सिस्टम में जैसा ही एक अगर लेटर मिले तो फटाक से आप लोग मार दीजिएगा ऐसे, ठीक है, ये नहीं कि पूरा चेक करना है। तो इसका बी ही राइट हो जाएगा। अगला सवाल की ओर बढ़ते हैं। ये रहा आठवां सवाल एंड लास्ट सवाल। देखिए क्या बोल रहा है कि उस विकल्प चयन उस विक, उस विकल्प का चयन करें जो पांचवें अक्षर समूह से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा अक्षर समूह पहले अक्षर समूह से संबंधित है और चौथे अक्षर समूह तीसरे अक्षर समूह से संबंधित है। देखिए इस सवाल के कहने का मतलब है कि जिस प्रकार डी जी एस का संबंध पी ई सी से है तो उसी प्रकार ई एच के का संबंध किससे होगा, चाहे जिस प्रकार इसका संबंध इससे है तो उसी प्रकार इसका संबंध किससे होगा। सवाल के ही कहने का मतलब है, ठीक है। तो कोई एक लेटर को पकड़िए, चलिए मैं इन दोनों को देखता हूँ संबंधित, उसी प्रकार इसको कर देंगे। तो देखिए डी डी कितना बार में आता है, तो डी आता है चार बार में, जी आता है आपका सात बार में, और एस एस आता है आपका उन्नीस बार में। इसको भी वैसे ही लिख लीजिए, पी आता है सोलह बार में, ई आता है पाँच बार में, सी आता है तीन बार में। अब इन लोगों का देखिए तो अंतर देखिए तो कितना कितना का है, कोची किया है। देखिए दोस्तों तीन में एक जोड़ा गया हुआ, यहाँ पर आया तो कितना संख्या हो गया, चार आ गया, चार हो गया। यहाँ पर देखिए पांच में नीचे वाला संख्या में दो जोड़ा गया तो हुआ कितना, सात हो गया। और सोलह में देखिए क्या किया गया, नीचे वाला संख्या में इसमें देखिए तीन जोड़ दिया गया तो हो गया कितना, उन्नीस, सोलह और तीन उन्नीस होता है। तो यहाँ पर देखिए तो देखिए एक दो तीन, यानी देखिए बढ़ते क्रम में कर दिया गया यहाँ पर संख्या एक दो तीन, तो सेम लॉजिक इसमें भी कर देंगे। ये ये देखिए कितना बार में आता है, पांच बार में, एच आता है आपका आठ बार में, के आता है आपका ग्यारह बार में। तो सेम लॉजिक करना है। देखिए यहाँ जो संख्या है इसमें कितना जोड़ना है, एक जोड़ना है। जैसे यहाँ पर देखिए जोड़े थे तो यहाँ पर अगर हम एक जोड़ेंगे इसमें तो यहाँ पर अगर मान लीजिए कि चार रहेगा तभी तो होगा, चार में एक जोड़ने पर पाँच होगा, तो यहाँ पर यानी चार होगा।
फिर देखिए इधर वाला फर्स्ट वाला संख्या को देखिए, इसमें कितना जोड़ा गया था, तीन जोड़ा गया था, तो मतलब हम माइनस ग्यारह में तीन कम करेंगे तो यहाँ पर कौन सा संख्या आ जाएगा, आठ आ जाएगा। तो यानी कि यहाँ पर आठ रहेगा तभी तो हम तीन जोड़ेंगे तो ग्यारह होगा। और फिर इस सामने वाला संख्या में क्या किया गया था, ए, दो जोड़ा गया था नीचे वाला संख्या में, तो यानी इसमें दो माइनस कम करिए ना, यानी छः हो जाएगा। तो यानी छः में हम दो जोड़ेंगे तभी तो आठ होगा। एक दो तीन देखिए हो गया उसी प्रकार। तो यानी देखिए ए, आठ, आठ बार में क्या आता है, तो एच आता है, लेटर एच, एफ आता है देखिए छः बार में, और डी आता है चार बार में। एच एफ डी किस ऑप्शन में है ऐसा लेटर, ऑप्शन नंबर देखिए ए में दिखाई दे रहा है लेकिन तो पाया है, ए ऑप्शन इसका दोस्तों राइट हो जाएगा, एच एफ डी। तो दोस्तों कैसा लगा है मेरा वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, आप सभी से रिक्वेस्ट है प्लीज़। ओके बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।